किसान भाइयों, आज मैं आप लोगों को सर्दी में पाले से कैसे बचा, अपने फ़सलों को बचाएँ, उसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि एक्चुअली पाला होता क्या है कि जब आसमान साफ़ रहता है, हवा नहीं चल रही होती है तो सर्दियों के मौसम में खासकर तापमान में काफ़ी गिरावट आ जाती है। ऐसा देखा जाता है कि तापमान काफ़ी नीचे चला जाता है और उस कंडीशन में पाला गिरने की संभावना बढ़ जाती है। दिन के समय जैसे सूरज की रोशनी होती है, खास करके नवंबर और दिसंबर के और जनवरी के महीने में तो पृथ्वी जो होता है दिन के समय में अगर सूरज की रोशनी है तो धरती गर्म हो जाती है और अगर रात को आसमान खुला हुआ हो यानी बादल नहीं हो तो क्या होता है कि जो धरती से निकली हुई गर्मी है वो को उसको ज़्यादा फैलने का टाइम मिलता है। तो आसमान साफ रहने पर पाला गिरने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है और ऐसा माना जाता है कि जो बदली वाली रात होती है, खास करके अगर दिन में सूरज निकला हो, धूप निकला हो और रात को अगर बादल घिरे हुए हों, बारिश की संभावना हो, तो उस कंडीशन में ऐसा माना जाता है कि उस कंडीशन में जो पाला है वो कम गिरता है या पाला गिरने की संभावना कम रहती है। इसलिए रात्रि में जो है, जैसे कई बार कहा जाता है कि जो जो पा, पाला गिरने का जो टाइम होता है वो खास करके सुबह का समय होता है, सुबह तीन बजे से लेकर के सवेरे के सात या आठ बजे तक। ये डिपेंड करता है कि उस समय उस अवस्था में मौसम कैसा है। पाला विशेषकर दिसंबर और जनवरी के महीने में ज़्यादा पड़ने की संभावना रहती है। जब तापमान चार डिग्री से कम हो, होते हुए शून्य डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, यानी कि जो वातावरण का तापमान है वो चार डिग्री सेंटीग्रेड और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में आ जाए तो पाला पड़ने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है। और उस कंडीशन, यह कंडीशन जो है मोस्टली दिसंबर और जनवरी के महीने में नॉर्थ इंडिया में देखा जाता है। पाला गिरने की संभावना सबसे ज़्यादा नॉर्थ इंडिया के खास करके जो उत्तर पश्चिम से हवाएं चलती है सर्द ऋतु में, उसमें संभावना ज़्यादा रहती है। इसका अनुमान लगाने के लिए हम कह सकते हैं कि अगर पाला गिरने का अनुमान किसानों, वैसे तो हम अपने जिस क्षेत्र में हम रहते हैं उस क्षेत्र में की भौगोलिक परिस्थिति को देखते हुए हम वैसे भी कहते हैं कि हमारे यहाँ पाला गिरता है, तो किसानों को इस बात का पता होता है कि हमारे यहाँ पाला जहाँ पर वो रहते हैं या जिस क्षेत्र में वो रहते हैं उस क्षेत्र में पाला गिरता है या नहीं। नॉर्मली पाला गिरने की संभावना संभावित क्षेत्र में एक मौसम की परिस्थिति को देखते हुए कह सकते हैं कि कभी-कभी पाला नहीं भी गिरे, लेकिन जहाँ पर पाला नॉर्मली दिसंबर जनवरी में गिरता है, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि प्रति वर्ष कुछ दिन आगे या पीछे लेकिन पाला गिरेगी जरूर। पाला गिरने का अनुमान वातावरण से लगाया जा सकता है। सर्दी के दिनों में जिस दिन दोपहर से पहले ठंडी हवा चलती रहे तथा हवा का तापमान जमाव बिंदु जिसको हम बोलते हैं फ्रीजिंग टेम्परेचर से नीचे गिर जाए दोपहर बाद अचानक हवा चलना बंद हो जाए तथा आसमान साफ रहे, उस दिन आधी रात से ही हवा और रात, आधी रात को अगर हवा रुक जाए तो पाला गिरने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसा माना जाता है कि जो रात में अगर हवा तेज चलती रहे तो उसमें पाला नहीं गिरता, यानी कि पाला गिर, पाला जो है तभी गिरता है या कोहरा का दूसरा रूप है। पाला एक्चुअली है क्या? This is जब पाला जम जाता है, जब पानी जो है जम जाता है उसको हम पाला कहते हैं। साधारणतः तापमान चाहे कितना ही नीचे चला जाए, यदि शीतलहर में हवा चलती रहे, शीतलहर भी कैसे बोलते हैं हम नॉर्थ इंडिया में अगर आप जाएंगे तो आप लोग बोलते हैं शीतलहर चल रही है, तो अगर शीतलहर चलती है उस कंडीशन में अगर हवा तेज चलती रहे तो पाला गिरने की संभावना कम रहती है, उससे फसलों को नुकसान कम होता है। परंतु हवा चलना अगर रुक जाए तथा आसमान साफ हो तो पाला पड़ सकता है, जो फसलों के लिए काफ़ी नुकसानदेह है। और इसमें पाला से पौधों को कैसे नुकसान पहुंचता है, एक्चुअली क्या है, पाला क्या है, मैंने आपको बोला कि एक चार, जीरो से चार डिग्री टेम्परेचर है, तो जीरो से चार डिग्री टेम्परेचर के बीच में अगर तापमान आ जाता है थोड़ी देर के लिए भी, तो नॉर्मली जहां बर्फ गिरती है वहां तो कोई बात नहीं है, लेकिन नॉर्मली प्लेन एरिया में जहां टेम्परेचर कब एक दो घंटे के लिए भी अगर जीरो डिग्री और फोर डिग्री और जीरो डिग्री के बीच में आ जाता है, उस कंडीशन में क्या होता है कि जो पानी की बूंदें जो जो सतह के ऊपर, पत्ते के ऊपर होती है या ओस की बूंदें होती है, वो जमने लगता है। ये तो हो गया पौधे के ऊपर वाली सतह पे। आपने देखा होगा कि सड़क के किनारे या खेतों के ऊपर, मेड़ों के ऊपर जो घास होते हैं उसके ऊपर पानी की जो ओस की बूंदें होती है, सुबह सुबह में अगर आप उसको टच करके अर्ली मॉर्निंग देखेंगे तो वो बर्फ के टुकड़ों की तरह नजर आएगा, की तरह महसूस होगा। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि बर्फ के जो उसके कारण क्या होता है, वो सेल्स को डैमेज करता है, ये कोशिकाओं के, पौधे की कोशिकाओं को डैमेज करता है। उसी तरह दूसरा जो है, अगर वही पानी पौधे के पौधे के अंदर है, पौधे के पत के अंदर जो पानी है सेवेंटी टू एट्टी परसेंट, किसी किसी में नब्बे परसेंट भी पानी होता है, तो वो पानी भी कई बार टेम्परेचर अगर फ्रीजिंग टेम्परेचर या जमाव बिंदु से नीचे चला जाए या आसपास चला जाए जीरो टू फोर डिग्री के बीच में, तो इसकी जो सेल्स हैं, कोशिकाएं जो है, क्योंकि पानी जब बर्फ बनता है तो इसका आयतन, जो इसका <clears throat> आकार जो है वो बढ़ने लगता है। तो उस कंडीशन में अगर <clears throat> आकार बढ़ेगा तो <clears throat> पौधे का जो सेल्स है, जो कोशिकाएं हैं उसको डैमेज करता है, उसको उत्तक को डैमेज करता है, उसकी कोशिकाओं को डैमेज करता है। और वो डैमेज कोशिकाएं क्या होती हैं कि वो सड़ने लगती है या उसमें विघटन होने शुरू होता है या टूटने लगता है या उसके अंदर बीमारियां आने लगती है, और वो जब वो सेल सड़ने लगता है तो पौधे की अल्टीमेटली डेथ हो जाती है। तो एक्चुअली जब कई बार आपने देखा होगा, जैसे हम पपीते के पौधे लगा देते हैं और पपीता का पौधा जो है वो दिसंबर के महीने में आप देख रहे हैं कि ठीक चल रहा है, ठीक चल रहा है, जनवरी में भी आपको ऐसा महसूस होगा कि पौधा हमारा ठीक है, लेकिन एकदम से पौधा जो है वो फरवरी मार्च में जाकर के अपने आप गिर जाता है या टूट जाता है। तो लोगों को लगता है कि ये तो अभी तो सर्दी है नहीं, गर्मी जैसे मार्च का महीना आ गया, लेकिन वो जो सेल थे, जो टिश्यू थे पौधे के, चूँकि पपीता के तने में बहुत पानी होता है कि पपीता या केला, तो वो पानी जो है वो बर्फ जम गया और उसके सेल्स को डैमेज किया, लेकिन वो डैमेज सेल को पूरे पौधे को कवर करने में डेढ़ डेढ़ से दो महीना लग जाता है। इसके कारण से यह देखा जाता है कि <coughs> इसका जो रिजल्ट है वो दो तीन महीने के बाद मिलता है, यानी पौधा गिर जाता है या सूख जाता है, या ऐसा लगता है कि मार फरवरी मार्च में जाकर के इसके पत्ते जो हैं अपने आप पीले होकर के गिरने पड़े, गिरने लगे और पौधे भी सूख जाते हैं। पौधों पे पाला गिरने के लक्षण आपको मैंने बताया कि पत्तियाँ जो है वो झुलस जाती है, तने सूखने लगते हैं, पत्तियाँ झुलस करके गिरने लगते हैं, जो फूल होगा वो मुरझा जाएगा या फूल जो है वो जलने लगता है। झुलसना तो नहीं बोलते, उसको जलना बोल सकते हैं, जलन जैसा हो जाता है, जैसे पत्ते एकदम हरे थे वो एकदम से भूरे रंग के या जले हुए जैसे महसूस होंगे। जो फल हैं वो सिकुड़ जाते हैं, उसके अंदर पानी जो है बर्फ बन जाएगा, तो क्या होगा कि वो पिलपिला टाइप का या जिसको बोल सकते हैं कि उसके अंदर से रॉटिंग शुरू हो जाती है। चार पाँच दिन के बाद देखेंगे उसके ऊपर धब्बे नजर आने, तो फल, पत्ता, तना और अल्टीमेटली जड़, कई बार आप देखेंगे कि जड़ उखाड़ करके तो वो जड़ भी सूखे सूखे नजर आते हैं। जो फल होते हैं उसके ऊपर झुड़ियाँ भी नजर आने लगती है। जो पत्ते हैं वो गिर जाते हैं, फल गिरने लगते हैं, फूल भी गिर जाते हैं। तो ऐसा ऐसा पाला को जब हम पाले पाले का प्रकोप जब होता है पौधे के ऊपर तो कई तरह के लक्षण नजर आते हैं। किन फसलों पर पाला का प्रभाव अधिक होता है? वो सभी सब्जी की जो जितनी भी फसल है, खास करके टमाटर, बैंगन, आलू, फूल गोभी, मिर्च, धनिया, पालक और मटर, इनमें सबसे ज़्यादा पाला का असर होता है। इसके अलावा जो पपीता है और केला है, जो फलदार पौधे, उसमें सबसे ज़्यादा असर होता है पाले का। उसके अलावा जो मसाले वाली फसल है, जीरा, धनिया, सौंफ, इसमें और जो नॉर्मल हमारी दलहनी फसलें हैं जैसे मसूर, चना, अलसी तथा कुछ मात्रा में 10 से 20 परसेंट तक नुकसान जो है वो गेहूं के पौधे में भी देखा गया। आपने देखा होगा कि आजकल गर्मी सर्दियों का मौसम है, खास करके ये दिसंबर का महीना चल रहा है और इस समय पाला गिरने की संभावना बहुत अधिक रहती है। तो इस समय जो गेहूं के पत्ते पौधे जो हैं या खेत जो कह सकते हैं नॉर्मली पीले पीले नजर आते हैं। कई बार ये पीला रतुआ रोग से भी भ्रमित करता है, तो ये ध्यान रखना चाहिए कि कई बार जो ग्रसित पौधा है वो पीला होता है, जैसे लहसुन के पौधे पीले होने लगते हैं। पर अगर लहसुन के पौधे आपने देखा होगा कि पीला, तो कई बार लोग सोचते हैं कि इसमें थ्रिप्स लग गया है या माइट्स लग गया है, तो वो संभावना नहीं रहती, वो रह, वो उसको ध्यान में रखना चाहिए। तो कई बार ये बहुत क्षणिक थोड़े दिनों के लिए रहता है, जैसे जैसे ये सहस ये फसलें कुछ सहनशील भी हैं, जैसे जैसे ठंड से गर्मी की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे इसका जो पौधे का जो पत्ते का रंग है वो धीरे धीरे चेंज भी होने लगता है।
शीतलहर एवं पाले से फ़सल की सुरक्षा के कुछ उपाय भी हैं और हम आज हम चर्चा जो कर रहे हैं उसमें उसको जैसे मैंने आपको बताया कि इन फ़सलों को ज़्यादा नुकसान होता है। कई बार आपने देखा हो कि आलू की फ़सल लगाते हैं, झुलसा, झुलस जाता है। कई बार हम फलदार पौधे आपने देखा होगा हिमाचल प्रदेश में केला और पपीता लगवा, लगाने की रिकमेंडेशन नहीं की जाती है, क्योंकि केला और पपीता अगर हम किसी भी हालत में लगाएँगे तो हम देखते हैं कि केला और पपीता में क्या होता है कि इसमें पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और ये जो फ़सल है, फलदार पौधे हैं, ये चार कम से कम दो से तीन साल तक चलता है। पपीता तो माना जाता है कि एक बार आप लगा दिए तो तीन से चार साल तक ये फल देता रहेगा। केला है कि एक डेढ़ साल तो लग जाता है फल को तैयार होने में। तो उस कंडीशन में जब हम लगाते हैं पौधे को तो इसमें पाले की संभावना रहती है तो ये जो किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए ओपन में हम जहाँ पाला गिरता है वहाँ पर इन फ़सलों को या इन फलदार पौधों के बारे में ज़्यादा रिकमेंडेशन हम नहीं करते हैं। टमाटर भी आप कई बार देखा होगा कि टमाटर जैसे हम हिमाचल प्रदेश के ऊना डिस्ट्रिक्ट में कई बार हमने कुछ फार्मर हैं जो टमाटर, बेमौसमी टमाटर जिसको नॉर्मली टमाटर जो है गर्मी की फ़सल है या बरसात की फ़सल है, लेकिन टमाटर को लोग सर्दियों में लगाते हैं क्योंकि प्राइस बहुत अच्छा मिलता है। तो कुछ एक पॉकेट्स ज़रूर हो सकता है, जैसे आपके डिस्ट्रिक्ट में कोई ऐसा पॉकेट्स हो, कोई ऐसा जगह हो जहाँ पे खास करके कोई पंचायत या कोई ऐसा जहाँ पे कम पाला गिरता हो, ऐसा संभावना देखा गया है। तो ऐसे जगहों पर आप जो कुछ पौधे लगाते हैं जैसे टमाटर, बैंगन वगैरह के पौधे अगर उस समय लगाते हैं सर्दियों में, तो उसको बचाने के लिए कुछ उपाय भी की जा सकती है अगर वहाँ पर पाला गिरने की संभावना हो। सबसे पहले तो आप उन किस्मों का चुनाव करें जो कि सहनशील हो, यानी कि रोग प्रतिरोधी किस्मों का चुनाव करें। वो किस्म हो जो रोग प्रतिरोधी नहीं, पाला रोग, पाला प्रतिरोधी होनी चाहिए। तो बहुत सारी टमाटर में ऐसी बहुत सारी किस्में हैं, माना जाता है कि जो थोड़ा हाई टेम्परेचर के अलावा लो टेम्परेचर पे भी वो चलता है। उसी तरह से ये ये ध्यान रख करके हम प्राइवेट सेक्टर की बहुत सारी ऐसी किस्में भी जो बोलते हैं कि पाला में भी चलता है। जैसे आप देखा होगा कि प्राइवेट सेक्टर की कुछ किस्में हैं जो ऊना डिस्ट्रिक्ट में लोग टमाटर के लिए लगाते हैं और वो कहते हैं कि अंजू है जैसे, और भी और भी कई सारे हैं जिनको लोग लगाते हैं और कहते हैं कि वो अच्छा परफॉर्म करता है पाले में भी। दूसरा है गंधक का छिड़काव। आलू और टमाटर में अगर पौधे आपने लगाए हैं सर्दियों के मौसम में तो आलू और टमाटर की सब्जियों में पाले से बचाने के लिए आप गंधक का छिड़काव कर सकते हैं। गंधक का गंधक का मतलब सल्फर होता है और ये बाजार में मिल जाता है। इससे फसलों को बचाने के साथ साथ जो गंधक की आप आजकल सल्फर की डेफिशिएंसी में पौधों में भी देखी गई है, उससे बचाया जा सकता है। एक होता है साइकोसिल, ये भी एक केमिकल है, जैसे ग्रोथ रेगुलेटर की तरह माना जाता है। टमाटर फसल के पौधे रोपाई से पहले साइकोसिल जो 500 ppm का घोल बना करके इसका छिड़काव करने से भी इसका आप इसको बचाया जा सकता है। पाला पड़ने इससे जहाँ तक टमाटर के पौधे में साइकोसिल का स्प्रे होता क्या है, जो हम चीज़ें, जो केमिकल हम बता रहे हैं, जैसे सल्फर बताया, साइकोसिल, ये क्या करता है कि पौधे के अंदर के पानी की मात्रा को थोड़ा कम कर देता है। अब पानी की मात्रा कम होगी तो क्या होगा कि जो पानी है वो जमेगा नहीं। जब फ्रीजिंग टेम्परेचर या जिसको बोलते हैं पाला बढ़ने का, पड़ने का जो समय होगा उसमें जमेगा नहीं, और जब जमेगा नहीं पानी तो इसके सेल्स को नुकसान नहीं करेगा और पौधे को ज़्यादा। और उस तरह की किस्मों का चुनाव जैसे टमाटर में ही करना है तो जूसी टाइप का टमाटर नहीं, कोई हार्ड स्किन वाला टमाटर जो सॉलिड हो, उस तरह की किस्मों का चुनाव सर्दियों में करना चाहिए। गंधक के तेजाब का भी छिड़काव करने की रिकमेंडेशन दी जाती है। पाले की आशंका वाले दिन फसल पर जो व्यावसायिक सल्फर होता है, जिसको हम जो गंधक के, गंधक का तेजाब कहते हैं H two S O four, उसका पॉइंट वन प्रतिशत यानी एक लीटर जो गंधक है वो एक हज़ार लीटर पानी में डाल करके और इसको प्रति हेक्टेयर में अगर छिड़काव किया जाए तो ऐसा माना जाता है कि तीन से चार डिग्री टेम्परेचर को ये बढ़ा सकता है। इसका छिड़काव से फसल के आसपास के वातावरण में तापमान बढ़ जाता है और तापमान, तापमान जो टेम्परेचर है जमाव बिंदु से ऊपर पहुंच जाता है। आलू मटर को पाले से बचाने के लिए गंधक के तेजाब का छिड़काव करने से न केवल पाले से बचाया जा सकता है, बल्कि पौधों में रोग रोधिता बढ़ाने में, फसल को जल्दी पकाने में भी ये जो सल्फर है वो सहायक है। घुलनशील, मैंने आपको बोला गंधक का तेजाब एच टू एस ओ फोर बाजार में अवेलेबल होता है और इसको आप एक लीटर को आपने एक हज़ार लीटर पानी में डाल करके और इसका छिड़काव कर सकते हैं। थायोरिया एक तरह का यूरिया ही होता है और इसका पॉइंट फाइव ग्राम मात्रा को एक हज़ार लीटर पानी में डाल करके, पॉइंट फाइव ग्राम थायोरिया को एक लीटर पानी में डाल करके और इसका छिड़काव कर सकते हैं। गेहूं, चना, आलू, मटर जैसी फसलों को बचाने के लिए थायोयूरिया का छिड़काव किया जा सकता है। ये एक्चुअली थायोयूरिया थोड़ा इसमें आयरन की मात्रा भी होती है, तो जिस जहाँ पर आयरन की डेफिशिएंसी हो वहाँ इसका छिड़काव करना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। थाय इसका जो मात्रा है पॉइंट जीरो फाइव ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला करके करना चाहिए। घुलनशील गंधक यानी जो वाटर सॉल्यूबल सल्फर है, घुलनशील गंधक 80 प्रतिशत डब्ल्यू पी दो ग्राम प्रति लीटर पानी, जो वेटेबल सल्फर, सल्फर होता है मार्केट में आसानी से उपलब्ध होता है और ये खासकर पॉली हाउस में, में जो कल्टीवेशन करते हैं उनको पता है इसके बारे में। जो सल्फर आता है, नैनो सल्फर भी आता है, उसी तरह से जो ये सल्फर है जिसको हम घुलनशील सल्फर या वेटेबल सल्फर भी बोलते हैं, इसका छिड़काव किया जाता है दो ग्राम प्रति लीटर पानी की दर से घोल बना करके एक एकड़ में 200 से 300 लीटर पानी का छिड़काव करें। इससे दो से ढाई डिग्री टेम्परेचर को बढ़ाया जा सकता है। दो से ढाई डिग्री टेम्परेचर बहुत होता है। आप इसको ये मत सोचिए कि दो डिग्री टेम्परेचर या ढाई डिग्री टेम्परेचर बढ़ जाने से क्या होगा। अगर चार डिग्री टेम्परेचर से नीचे अगर आपका टेम्परेचर जा रहा है, अगर दो डिग्री भी बढ़ा दिया तो उस समय इसका फ्रीजिंग जो पाला गिरने की संभावना का इफ़ेक्ट जो पौधे के ऊपर आने की संभावना है वो कम हो जाती है। डाई मिथाइल सल्फो ऑक्साइड का छिड़काव करें। यह रसायन छिड़काव करने से क्या आशंका पचहत्तर से सौ ग्राम जहाँ पाला गिरने की आशंका होती है वहाँ से पचहत्तर से सौ ग्राम, ये भी मार्केट में अवेलेबल है। रसायन को एक हज़ार लीटर पानी में घोलकर एक हेक्टेयर क्षेत्र में छिड़काव करें। यह पौधों में पानी बाहर निकालने की क्षमता को क्षमता को बढ़ाता है, जिससे कोशिकाओं में पानी जमने नहीं पाता। इस तरह इसकी दीवारें नहीं फटती और पौधा नहीं सूखता। अतः आसान रूप परिणाम लेने के लिए इसको 10 से 15 दिन के अंतराल पे दोहराना चाहिए। डाई मिथाइल सल्फो ऑक्साइड ये भी मार्केट में अवेलेबल है, अगर आप ढूंढेंगे तो मिल जाएगा ये। और ये केमिकल को आपने 100 ग्राम या 100 ग्राम करीब 1000 लीटर पानी में डाल करके इसका छिड़काव करिए। तो ये पानी की मात्रा जो पौधे के अंदर से है वो ज़्यादा मात्रा है, उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है, जिससे पानी पौधे के अंदर जितना कम रहेगा तो पाले की संभावना कम रहेगी। उसके अलावा ग्लूकोज जो हम लोग खा, जो हम लोग लेते हैं, खास करके ग्लूकोज जिसमें शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, ग्लूकोज के प्रयोग से का छिड़काव भी किया जा सकता है। ग्लूकोज एक एक लीटर, एक किलोग्राम ग्लूकोज को एक हज़ार लीटर पानी में या आठ सौ लीटर पानी में मिलाकर एक, एक हेक्टेयर में छिड़काव करें। ये कोशिकाओं को जो काम करने की जो उसकी क्षमता है उसको बढ़ाता है, उस पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ने देता है। दस से पंद्रह दिन के अंतराल पर इसका दोबारा छिड़काव भी किया जा किया जा सकता है। ग्लूकोज नॉर्मली हमने कई बार फार्मर्स को बोला है कि जब कोई चीज़ नहीं दिखाई देता है पौधे में, खास करके आलू में एक दो बार मैंने करवाया था, तो लोगों को देखा है मैंने कि कि ग्लूकोज का बड़ा अच्छा असर खास करके उसमें या खीरा वगैरह में इसका फ़र्क बड़ा अच्छा रहता है। प्लास्टिक से ढक करके जैसे नॉर्मली हमने देखा है कि लो टनल बनाते हैं, खास करके जो जो सब्जियों की नर्सरी होती है उसका उसमें पाले का बड़ा प्रकोप या असर बहुत तेज होता है। तो उस कंडीशन में हम लो टनल बनाते हैं, एक छोटा टनल बनाते हैं और उसको प्लास्टिक से ढक देते हैं, उसके नीचे नर्सरी उगाते हैं और उसके चारों तरफ से उसको मिट्टी से दबा देते हैं। उस लो टनल से कारण कम से कम दो से तीन से चार डिग्री टेम्परेचर को हम दिन में बढ़ा सकते हैं। लो टनल को हम नॉर्मली हम दिन में और सुबह से शाम तक इसको रात्रि में भी बंद ही रखते हैं। और इसका फर्क ये होता है कि इसके अंदर की जो निकली हुई गर्मी रहती है वो इसी के अंदर संरक्षित रहती है और इसका टेम्परेचर इतना कम नहीं हो पाता कि नर्सरी को बुरा प्रभाव पड़ सके।
इसके अलावा पुआल से ढक करके जैसे हम खास करके नर्सरी कुछ पौधे ऐसे हैं जैसे फलदार पौधे होते हैं उनको हम लगाते हैं। जहाँ मान लें जून जुलाई में हमने आम के, लीची, कटहल, बैगन को जो भी हमने फलदार पौधे हमने लगाए हैं और उसको नींबू के पौधे उसको बचाना है जब कोहरा पड़ता है तो इसके चारों तरफ़ डंडे लगाकर इसके ऊपर हम पुआल डाल देते हैं। इससे भी पाले का असर को काफ़ी हद हद तक कम किया जा सकता है। कई बार जैसे बड़े बड़े फार्म होते हैं वहाँ पर अगर फार्मर को लगता है कि हमने पॉली हाउस हमने यहाँ खेती करनी है तो उस कंडीशन में हम जो है वायु रोधक पेड़ जैसे बड़े बड़े ऊँचे पॉपुलर के या इस टाइप के वैसे पेड़ को मेड़ों पे लगाया जाता है उत्तर पश्चिम दिशा में, खास करके जो उत्तर पश्चिम दिशा से जो हवाएँ चलती है, तेज हवाएँ, ठंडी हवा चलती है, उसको रोकने के लिए। और ऐसा माना जाता है कि जितनी पौधे की हाइट होती है, अगर पेड़ की हाइट 10 फीट है तो 40 फीट तक इसका वायु रोध का पेड़ का असर होता है, यानी वहाँ तक पाला से पौधे को बचाता है। तो वायु रोधक पेड़ लगा करके भी हम इसको पौधे को बचा सकते हैं या सिंचाई करके भी हम इसको पाला से बचा सकते हैं। सिंचाई एक बहुत ही बड़ी तकनीक है पाला रोधी, जैसे खास करके सब्जियाँ जब लोग लगाते हैं तो सिंचाई करने का एक टेक्निक होता है। रात्रि में माना जाता है कि 10 बजे से पहले और दिन में या दिन में और रात्रि के 10 बजे से पहले तक ही सिंचाई करनी चाहिए। और अगर सुबह के इससे क्या होगा कि जो टेम्परेचर पानी का है वो पा, हवा पानी धरती के टेम्परेचर को रोक के रखता है और पानी को जमने जमने नहीं देगा। लेकिन दूसरी बात यह है कि जब हम सिंचाई जब हम स्प्रिंकलर वगैरह से सिंचाई करते हैं, रिकमेंड करते हैं कि फार्मर को बोलते हैं कि सिंचाई आप स्प्रिंकलर लगाएँ, तो स्प्रिंकलर लगाने का प्रभाव ये रहता है कि स्प्रिंकलर लगाने का एक टाइम होता है, वो आप सवेरे चार बजे के बाद से लेकर के कम से कम छः सात बजे तक अगर आप लगा के रखते हैं स्प्रिंकलर तो इसका प्रभाव अच्छा रहेगा। अगर आप स्प्रिंकलर दो घंटे के लिए तीन से चार बजे तक या पाँच बजे तक चलाते हैं तो पाला कई बार सुबह पाँच बजे, छः बजे, सात बजे पड़ता है। उस कंडीशन में क्या होगा कि जो पानी आपने स्प्रिंकलर चलाया है उस पानी की बूंद बगैर पत्ते के ऊपर जमने लगेगा एक थोड़ी देर में, अगर टेम्परेचर इतना डाउन हो गया तो वो ज़्यादा नुकसान करेगा। तो कोशिश ये करनी है कि स्प्रिंकलर सुबह के समय ज़्यादा वो, वो चलाएं, मतलब सुबह के समय ही चलाएं, पाँच बजे के बाद ही चलाएं। और सिंचाई रात को दस बजे से पहले या दिन में हम करें, जिससे कि रात्रि में दस बजे के बाद सिंचाई नहीं करनी चाहिए, ऐसा माना जाता है। जब भी पाला पड़ने की आशंका हो तो फसल में हल्की सिंचाई कर देनी चाहिए। पर्याप्त नमी नहीं होने पर शीतलहर व पाले के नुकसान की संभावना कम रहती है। नमी युक्त जमीन में काफ़ी देर तक गर्मी गर्मी रहती है, ऐसा माना जाता है, तथा भूमि का तापक्रम एकदम कम नहीं होता है। इसी तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं गिरेगा और फसलों को पाले से होने वाले नुकसान से बचाया जा सकता है।
जहाँ पर सिंचाई फुब्बारा विधि, स्प्रिंकलर विधि से की जाती है, वहाँ ध्यान रखें कि सुबह चार बजे तक अगर फव्वारे चलाकर बंद कर देते हैं तो सूर्योदय से पहले फसल पर बूंदों के रूप में उपस्थित पानी जमा हो जाता है और इससे फायदे की अपेक्षा आपको नुकसान ज़्यादा होगा। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि आपको सुबह चार बजे के पहले के बाद में चला करके स्प्रिंकलर को बंद नहीं करना चाहिए। अतः स्प्रिंकलर को जल्दी प्रातःकाल से सूर्योदय तक नर्सरी तथा छोटे पौधों में होने वाले नुकसान से बहुत आसान या कम खर्चीले तरीके से बचाया जा सकता है। इस प्रकार सर्दी में फसल में सिंचाई करने से एक से दो डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाया जा सकता है। पाला पड़ने की संभावना वाले होने पर किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि वह रात्रि दस बजे से पहले या दिन में सिंचाई अवश्य करें। फसलों में सिंचाई रात्रि के दूसरे या तीसरे पहर में नहीं करें। खेत के आसपास धुआँ करना, ये भी माना जाता है कि जिस रात पाला पड़ने की संभावना होती है उसमें 12 बजे से लेकर रात के 2 या 3 बजे के आसपास खेत के उत्तर पश्चिम दिशा में जिधर से बर्फीली हवा चलती है वहां पर ठंडी दिशा में खेतों के किनारे पर फसल के आसपास मेड़ों पर रात्रि में सूखे हुए खरपतवार, पुआल, गोबर के कंडे या पौधे की जड़, तुड़ी आदि अवस्था को अवशिष्ट को पौधों को जलाकर धुआं पैदा करना चाहिए ताकि खेत में धुआं हो जाए एवं वातावरण में गर्मी आ जाए। इस विधि से चार डिग्री सेल्सियस तापमान आसानी से बढ़ाया जा सकता है। जब भी पाला पड़ने की आशंका नजर आए तो रात्रि में यह धुआं जमीन की गर्मी को नष्ट होने से रोकता है, अतः तापमान जमा बिंदु तक नहीं गिर पाता और पाला पड़ने से होने वाले जो हानि है उससे रोका जा सकता है। फसलों का चयन भी हम जैसे हमने आपको बोला कि उन उन फसलों को चयन करें जिस पे पाले का प्रभाव प्रभाव सर्दियों में कम होता है। खास करके सब्जियों में चुकंदर, गाजर, मूली, इसके अलावा फूल गोभी आदि फसलों को या गेहूं के ऊपर इन पे फसलों पे पाले का प्रभाव कम होता है। प्लास्टिक क्लॉच का प्रयोग द्वारा कई बार हम देखें कि जो फ्रूट के पौधे होते हैं उसमें डंडे लगा करके, जैसे जब तक उसकी हाइट प्रॉपर हाइट नहीं हो जाती तब तक डंडे लगा के उसके किनारे किनारे पुआल डाल देते हैं या प्लास्टिक से ढक देते हैं। कुछ दिनों के लिए एक दो से तीन महीने तक ऐसी सेवा करनी चाहिए ताकि पौधे जब थोड़े सहिष्णु हो जाते हैं, यानी जब जब उसमें रेजिस्टेंट पावर डेवलप हो जाती है, उसके बाद इसको आप तीन चार साल के बड़े पौधे को उसके बाद इसको हटा सकते हैं। नर्सरी पौधे को पाले से बचाने के लिए आपको जैसा मैंने बताया कि इनको दो से तीन डिग्री तापमान बढ़ाने के लिए आपको पॉलीथीन टनल से आपको इसको के अंदर ही नर्सरी उगानी चाहिए। और सिंचाई की व्यवस्था मैंने बोला आपको सिंचाई किस समय करना है। छोटे पौधे को एक दो वर्ष के फलदार पौधे को ढकें प्लास्टिक की सहायता से, मल्चिंग करें, जो पौधे हैं उसके तौलिए को खुदाई करके उसमें पत्तों वगैरह का खाद, गोबर वगैरह की खाद डालें ताकि इसके जड़ के अंदर पानी की मात्रा कई बार ज़्यादा होती है तो वहाँ गर्मी बनी रहे और जड़ को नुकसान ना हो। पाला से सबसे ज़्यादा नुकसान में ऐसा देखा गया है कि जड़ को ही होता है सबसे पहले और उसके बाद पत्तों और तने को होता है। तो ये कोशिश करनी चाहिए कि जड़ में गर्मी बनी रहे, इसके लिए प्रॉपरली आप जो गोबर की खाद है, पत्ते की खाद है, उसके जड़ के आसपास मोटी तह बिछा करके मल्चिंग के रूप में रखें। पाला पड़ने की संभावना को देखते हुए ज़रूरत के हिसाब से खेतों में सिंचाई करते रहें। इससे मिट्टी का तापमान कम नहीं होता और जो है पाला की संभावना कम रहती है। सल्फ़र से पौधे में गर्मी आती है। आठ से दस किलोग्राम सल्फ़र डस्ट प्रति एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं। घुलनशील सल्फ़र 600 ग्राम प्रति एक एकड़ या 200 लीटर पानी में घोलकर भी इसका छिड़काव किया जा सकता है। पाला पड़ने की संभावना वाले दिनों में मिट्टी की गुड़ाई या जुताई नहीं करनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि मिट्टी की जुताई या गुड़ाई करने से क्या होता है कि टेम्परेचर को बाहर निकलने में, जो पृथ्वी की गर्मी है, जो धरती की गर्मी है, जो मिट्टी की गर्मी है, उसको बाहर निकलने में आसानी होती है। तो किसान भाइयों, आज मैंने एक छोटा सा लेक्चर आप लोग को इसीलिए लिया था कि आप लोग अगर पाला से ग्रसित क्षेत्रों में रहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। पाला ग्रसित क्षेत्रों में पौधों का सिलेक्शन सबसे महत्वपूर्ण है, खासकर फलदार पौधों का, किन फल वाले पौधों को आपके यहाँ लगाना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने मेहनत बहुत की है और पूरे साल की मेहनत और उसके बाद पाला गिरे तो पौधा आपका ख़त्म हो जाए। तो ये वैज्ञानिकों से भी इसकी सलाह ली जा सकती है और उसके अनुसार आप लगा सकते हैं। तो मैं आप लोगों को आज पाला ग्रसित क्षेत्रों में जो किसान खेती करते हैं उसके बारे में मैं आपको बता रहा था। आपको अगर मेरी बात अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, लोगों को भी शेयर करें, मुझे बड़ा हौसला मिलेगा। और अगर कोई जानकारी चाहिए तो nine four one eight four nine four triple three पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।